दोस्तों ये बात तो आप अच्छी तरीके से जानते हो कि इस साल साउथ की बहुत सारी फिल्में पैन इंडिया के तहत रिलीज होगी ऑल ओवर इंडिया में। और भाई इन फिल्मों को लेकर लगातार ये बातें कही जा रही है कि भैया जब ये फिल्में सिनेमा घर में रिलीज होंगी तो कई सारे रिकॉर्ड बनाएंगी और बहुत सारे रिकॉर्ड तोड़ देंगी। और भाई यही वजह है कि आज इन फिल्मों की चर्चा साउथ इंडस्ट्री से निकलकर बॉलीवुड के गलियारों तक हो रही है। और भाई इन फिल्मों से जुड़ी हुई हर एक जानकारी को दर्शक भी बहुत ही बेताबी से जानना चाह रहे हैं। तो दोस्तों आज मैं इन्हीं फिल्मों में से एक ऐसी फिल्म को लेकर एक ऐसी जानकारी लेकर आया हूं जिसकी चर्चा काफी दिनों से चल रही है। और भाई लगातार फैंस भी ये सवाल पूछ रहे हैं कि भाई हम लोगों ने रामचरण के लुक को तो देख लिया, जूनियर एनटीआर के लुक को तो देख लिया, लेकिन इस फिल्म में Ajay Devgan का कौन सा किरदार होगा। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे मैं बात कर रहा हूं ट्रिपल आर की। तो दोस्तों ट्रिपल आर को लेकर एक बहुत बड़ी जानकारी सामने आई है कि भाई इस फिल्म में Ajay Devgan कौन सा किरदार निभाने वाले हैं, उसको लेकर भैया इस फिल्म का पहला टीजर कब जारी किया जाएगा Ajay Devgan के एंगल से, तो चलिए बताते हैं आपको। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपके लिए लेकर आया हूं और एक खास रिपोर्ट जो कि जुड़ी हुई है इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के नंबर वन डायरेक्टर यानी कि SS Rajamouli के डायरेक्शन में बनी फिल्म ट्रिपल आर से। तो दोस्तों ट्रिपल आर को लेकर यह खबर तो हम लोगों के सामने आ चुकी है कि भैया ये फिल्म सिनेमा घर में रिलीज होगी तेरह अक्टूबर को। और भाई जब से यह खबर हम लोगों के सामने आई है उसके बाद से ही इस फिल्म को लेकर काफी चर्चाएं हो रही है। यानी भैया इस फिल्म की जब घोषणा की गई तो भैया उसी वक्त ये बात कही गई थी कि भाई क्या Ajay Devgan ही Ajay Devgan की फिल्म से टकराएंगे, यानी कि भैया ट्रिपल आर के साथ साथ Ajay Devgan की फिल्म मैदान भी सिनेमा घर में आने वाली है, जिसको लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म था। तो दोस्तों ये मुद्दा तो अलग है, लेकिन भैया दर्शकों के बीच में एक सवाल आज भी कौंध रहा है कि भाई सत्ताईस मार्च दो हज़ार बीस को हम लोगों ने तो रामचरण का लुक देख लिया था कि भैया वो इस फिल्म में कौन सा किरदार निभाने वाले हैं। यानी भैया जब ट्रिपल आर का पहला टीजर हम लोगों के सामने आया था तो उसके माध्यम से ये जानकारी दर्शकों को दे दी गई थी कि भैया इस फिल्म में रामचरण अल्लूरी सीताराम राजू का किरदार निभाने वाले हैं। उसके बाद इस फिल्म का जो दूसरा टीजर हम लोगों के सामने आया था वो आया था बाईस अक्टूबर दो हज़ार बीस को, और इस टीजर के माध्यम से ये जानकारी हम लोगों को सार्वजनिक कर दी गई थी कि भाई इस फिल्म में जूनियर एनटीआर कौन सा किरदार निभाएंगे। यानी कि इस टीजर के माध्यम से यह जानकारी हम लोगों के सामने आई थी कि कोमाराम भीम के किरदार में नजर आएंगे जूनियर एनटीआर इस फिल्म में। उसके बाद से ही यह सवाल काफी गहराया था कि भाई इन दो कलाकारों का तो लुक हम लोगों ने देख लिया, लेकिन भैया इस फिल्म में यह जानकारी भी दी गई है कि इस फिल्म में Ajay Devgan एक जबरदस्त कैमियो वाला किरदार निभाए हैं। तो भाई वो कैमियो वाला किरदार कौन सा है और इस फिल्म में कौन सी भूमिका निभाने वाले हैं Ajay Devgan. तो दोस्तों Ajay Devgan को लेकर बहुत बड़ी जानकारी सामने आ रही है कि भाई बहुत जल्दी ही Ajay Devgan का जन्मदिन आने वाला है। यानी कि भैया साउथ इंडस्ट्री से यह खबर निकल के आ रही है कि दो अप्रैल को Ajay Devgan के लुक को सार्वजनिक कर दिया जाएगा जिस दिन उनका जन्मदिन है। यानी कि भैया अब इस फिल्म में Ajay Devgan कौन सा किरदार निभाने वाले हैं उसको देखने के लिए हमें ज्यादा दिनों का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों Ajay Devgan को लेकर यह खबर तो हम लोगों के सामने आ गई है, लेकिन इसी के साथ साथ मेरी जिज्ञासा तो Alia Bhatt को भी लेकर बढ़ गई है, क्योंकि भैया वो भी इस फिल्म में नजर आने वाली हैं। तो भाई इस फिल्म में Alia Bhatt कौन सा किरदार निभाने वाली है उस पर हमें अब जानकारी कब मिलेगी, अब इस बात पर भी मेरी निगाहें टिकी हैं। तो दोस्तों आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है इस फिल्म में Ajay Devgan कौन सा किरदार निभाने वाले हैं, क्योंकि भैया Ajay Devgan के किरदार को लेकर SS Rajamouli ने यह बात सबको बताई है कि भैया वो इस फिल्म के की रोल में नजर आने वाले हैं, इस फिल्म की कहानी को वो लेकर आगे बढ़ने वाले हैं, यानी कि भैया उनका भूमिका इस फिल्म के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल ViralNewsJunction को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।